हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास नाइन्थ की DOE की तरफ से आपको मैथ्स में हिंदी मीडियम में एक support material की बुक मिली है सेशन 2023 टू 24 की। इस बुक में हमने अपना चैप्टर नंबर वन संज्ञा पद्धति स्टार्ट कर दिया है। काफ़ी क्वेश्चंस चैनल पे अपलोड भी हो चुके हैं। आज मैं आपको एक सिंगल क्वेश्चन कराने वाली हूँ, सिर्फ क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन भी है, तो आप बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप इन क्वेश्चंस को समझिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं, कह रहे हैं यदि x into y into z one के बराबर हो तो हल कीजिए। तो आपको इस पूरे का मान निकालना है, ठीक है। अब देखो आपको दे एक ही चीज रखी है और इसका मान निकालना है। सबसे पहली बात, आप पूरे ब्रैकेट पे अगर घात देखो तो वो माइनस वन है, तो जब भी घात माइनस में होती है तो अगर हम हर को रेसिप्रोकल कर देते हैं तो घात प्लस की हो जाती है, है ना। तो पहले तो यही कर लो, तो ये बन जाएगा one upon one plus x plus y की घात माइनस वन, फिर ये भी यही बन जाएगा और थर्ड वाला पद भी ऐसे ही बन जाएगा, one plus z plus x की घात माइनस वन। अब फिर वाई, जेड और एक्स पे माइनस वन है तो इनको भी पलट दो फिर, तो ये वन अपॉन वाई बन जाएगा, ये वन अपॉन जेड बन जाएगा, ये वन अपॉन एक्स बन जाएगा, ठीक है। अब हर एक जैसे कर लो, तो नीचे एलसीएम लिया तो वाई आ जाएगा, तो y plus x y plus one आएगा, यहाँ पर जेड आ जाएगा तो z plus y z plus one आ जाएगा, यहाँ पर x plus x z plus one upon x आ जाएगा। अब जब ये हर नीचे से ऊपर जाएगा तो पलट जाएगा, तो y अपॉन में y plus x y plus one हो गया, z अपॉन में z plus y z plus one हो गया, x अपॉन में x plus x z plus one हो गया। अब आप क्या करो, पहले वाले पद को ऐसे ही रहने दो, एक पद को जैसा है वैसे रहने दो, और बाकी दो पदों में हर उनकी तरह बना लो, पहले वाले पद की तरह। मतलब जो ये बाकी के दो पद बचे हैं ना, इसमें मुझे यही वाला हर बनाना है, y plus x y plus one. अब वो बनेगा कैसे वो देखिए। देखो मुझे दे रखा था x into y into z one है, यहाँ से मैंने वाई जेड का मान निकाला वन अपॉन एक्स आया, एक्स जेड का मान निकाला वन अपॉन वाई आया। इन दोनों को यहीं रखा, इसको वहां ले गई, ऐसे इन दोनों को यहाँ रखा और इसको वहां ले गई, ठीक है। अब मैंने वाई जेड की जगह वन अपॉन एक्स रख लिया, प्लस का वन ऐसी है, और एक्स जेड की जगह वन अपॉन वाई रख लिया, ठीक है। फिर दोबारा मैंने हर एक जैसे किए। अब पहले वाले पद में आप कुछ मत करना, उसको ऐसे ही रहने देना। तो यहाँ पर आ जाएगा z x plus one plus x upon में एक्स, यहाँ पर आ जाएगा x y plus one plus में वाई। ध्यान से देखो, पहले वाले पद के ये और ये सेम हो चुके हैं, पहला और तीसरा हो गया ना सेम, सिर्फ आगे पीछे ही तो लिखा है, दूसरे वाले का करना है। चलो अब पहले और तीसरे को ऐसे ही लिखते रहो, उसमें चेंज मत करना। तो ये नीचे से ऊपर जाएगा तो जेड एक्स बन जाएगा, z x plus one plus x, ये ऐसे ही लिख दिया, ठीक है। अब जेड एक्स की जगह दोबारा एक बार माइनस वन अपॉन वाई रख दो इसका मान। पहले और तीसरे में कोई चेंज मत करना क्योंकि उनके हर एक जैसे हो चुके हैं। तो ये वन अपॉन वाई रख दिया यहाँ, यहाँ भी वन अपॉन वाई रखा, प्लस वन प्लस एक्स, यहाँ आ जाएगा एक्स अपॉन में x y plus one plus y, ठीक है। ये ऐसे ही रहने दिया, ये वन अपॉन वाई ऐसी है। फिर दोबारा हर एक जैसे किए, आप देख लो हो गया ना सेम, दूसरे वाले के भी आ गया ना। बस अब एक दो ही स्टेप रह गए, फिर कंप्लीट ही हो गया। पहला और तीसरा तो मैं चेंज ही नहीं कर रही, वो तो मैं एज इट इज लिखे जा रही हूँ। ये वाई नीचे से ऊपर जाएगा तो वाई अपॉन वाई बन जाएगा, क्लियर है, ये कट गए, ठीक है। अब वाई ऊपर गया ना, एक सेकेंड, वन अपॉन वाई था यहाँ पर, ये वाई ऊपर चला गया। अच्छा देखो इस स्टेप में यहाँ नीचे वाई भी था ना, तो ये ऊपर जाएगा तो वाई बन जाएगा ना, ये रह गया मेरा इस स्टेप में वाई लिखना, ये सब जगह आप ऐड कर दो, ठीक है। अब यहाँ पर y, y plus x y plus one पहला हो गया, वन अपॉन में x y plus y plus one है और x y x y plus one plus y, हर तीनों के एक जैसे हैं अगर आप देखो तो, सिर्फ पद आगे पीछे लिखे हैं और कुछ नहीं है। प्लस में हम आगे पीछे लिख सकते हैं, और ऊपर है y plus one plus x y, तो ऊपर नीचे सेम ही तो लिखा है, कट गया, वन आ गया। तो इस पूरे का आंसर वन था।
इतना छोटा सा आंसर है वन और कितने सारे स्टेप हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैं आज की क्लास में सिर्फ आपको एक यही क्वेश्चन करा रही हूँ। तो आप बिल्कुल इसे ध्यान से कीजिएगा, कहीं भी किसी भी स्टेप में दिक्कत लगे कमेंट करके पूछ। फ्रेंड्स के साथ वीडियो शेयर कीजिए, उन्हें बताइए कि इस चैनल पे support material के सॉल्यूशन शुरू हो गए हैं और आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.